तो क्या आपको भी south Indian food idli, dosa, vada बहुत पसंद है? तो चलिए आज बनाते हैं इन सबके साथ खाई जाने वाली लाल चटनी की रेसिपी, जो बहुत ही सिंपल पर बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है, जिसे हम Kara Chutney भी बोलते हैं। इससे पहले मैंने आपके साथ Green Nariyal Chutney भी शेयर की है, अगर आपने नहीं देखी है तो उसे मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर रही हूँ। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले कट करेंगे एक प्याज और दो टमाटर। साथ ही साथ यहाँ पर हम लेंगे छः से सात लहसुन की कलियाँ, लगभग आधा इंच यहाँ पर हम अदरक का टुकड़ा लेंगे और चार से पाँच यहाँ पर हम लेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। तो इस तरीके से हम प्याज और टमाटर को यहाँ पर मीडियम साइज़ के टुकड़ों में कट कर लेंगे ताकि वो अच्छे से पक जाए। अब हम कढ़ाई को गरम करेंगे और इसमें डालेंगे हम एक चम्मच चने की दाल, एक चम्मच ही यहाँ पर हम डालेंगे उड़द की दाल और इसमें डालेंगे हम एक छोटी चम्मच जीरा और इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। अब इसे ग्राइंड करने के लिए हम जार में ले लेंगे। अब कढ़ाई में डालेंगे हम वन टेबलस्पून ऑफ ऑयल। इसमें ऐड करेंगे हम लहसुन, अदरक और प्याज। इसे हम थोड़ी सी देर के लिए पकाएंगे। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। इनको भी थोड़ी सी देर पकाने के बाद हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। अब इसमें डालेंगे हम स्वाद के अनुसार नमक, चुटकी भर यहाँ पर हम हींग डालेंगे। अब इन्हें हम मीडियम फ्लेम में तब तक पकाएंगे जब तक कि प्याज और टमाटर बहुत अच्छे से नहीं पक जाते हैं। तो यहाँ पर प्याज और टमाटर अच्छे से पक चुके हैं, टमाटर भी थोड़े मशी हो गए हैं। तो अब हम इन्हें थोड़ा ठंडा करके ग्राइंडर में ले लेंगे। अब इसे हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। आप इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं अगर आपको लगता है कि चटनी थोड़ी थिक है। तो वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching the video. Enjoy.